जय हिंद, मैं ललित खत्री। एक फरवरी को देश का आम बजट पेश होने वाला है, लेकिन इससे पहले डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन के मोर्चे पर एक बुरी खबर आई है। यह खबर 20 सालों में पहली बार डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन लुढ़कने की है। इसका दावा न्यूज एजेंसी रिपोर्टर्स की एक रिपोर्ट में
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
किया गया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक 23 जनवरी तक टैक्स डिपार्टमेंट ने सिर्फ 7.3 लाख करोड़ रुपए ही जुटाए हैं। पिछले वित्तीय वर्ष में समान अवधि से अगर तुलना करें तो टैक्स कलेक्शन 5.5 फीसदी कम हुआ है। वहीं सरकार के लक्ष्य की बात करें तो चालू वित्त वर्ष डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन का अनुमान करीब 13.5 लाख करोड़ रुपए लगाया गया था। कहने का सीधा मतलब यह है कि चालू वित्त वर्ष में टैक्स कलेक्शन का लक्ष्य लगभग 6.2 लाख करोड़ रुपए दूर है। आपको बता दें कि सरकार के सालाना रेवेन्यू में डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन का हिस्सा करीब 80 फीसदी होता है। अब जाहिर सी बात है, रेवेन्यू कम होने की स्थिति में सरकार को कर्ज लेना पड़ सकता है। चलिए अब बताते हैं आखिर रिपोर्ट में क्या है। दरअसल न्यूज एजेंसी राइटर्स ने आठ सीनियर टैक्स अधिकारियों से बातचीत के आधार पर एक रिपोर्ट तैयार की है। रिपोर्ट में इन अधिकारियों ने कहा है कि तमाम प्रयासों के बावजूद चालू वित्त वर्ष में डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन 11.5 लाख करोड़ रुपए से कम रह सकता है। अधिकारियों ने कहा कि टैक्स कलेक्शन का लक्ष्य तो भूल जाइए, ऐसी पहली बार होगा कि हमें इसमें गिरावट देखने को मिलेगी। आपको बता दें कि वित्त वर्ष 2018-19 में टैक्स कलेक्शन 11.5 लाख करोड़ रुपए रहा था। चलिए अब इसकी वजह पे बात करते हैं। दरअसल पिछले साल सरकार ने आर्थिक सुस्ती को दूर करने के लिए कॉरपोरेट टैक्स में कटौती की थी, लेकिन अधिकारियों का कहना है कि टैक्स कलेक्शन में कमी होने का यह प्रमुख कारणों में से एक है। सरकार की इस कटौती की वजह से राजस्व पर 1.45 लाख करोड़ रुपए का बोझ पड़ा है। और यह रिपोर्ट ऐसे समय में आई है जब आम बजट एक फरवरी को पेश होने वाला है। बजट से पहले आर्थिक मोर्चों पर लगातार बुरी खबरें आ रही है। आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक समेत कई बड़ी रेटिंग एजेंसियों ने जीडीपी ग्रोथ का अनुमान घटा दिया है। वहीं महंगाई दर भी बढ़ रही है। ऐसे में अब देखना अहम है कि आम बजट में सरकार की ओर से क्या एक्शन लिया जाता है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहां फॉलो करें और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।